Hello friends, welcome to OnlyIAS Hindi. सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत है। तो बच्चों आपका चल रहा है polity लक्ष्मीकांत। उम्मीद है कि इसके पहले के 80 चैप्टर्स इस सीरीज के साथ साथ आपके भी कवर हो गए होंगे। आज हम बात करने वाले हैं चैप्टर नंबर 81 और हम बात करेंगे चुनाव कानून की। नेक्स्ट चैप्टर आपका संबंधित होगा इलेक्शन रिफॉर्म, चुनाव सुधार को लेकर। तो ये दोनों चैप्टर्स आप चाहें तो एक साथ भी पढ़ सकते हैं, चुनाव कानून, चुनाव सुधार। हालांकि आप सभी को ताकि टॉपिक्स खोजने में आसानी रहे, इसलिए अगर शॉर्ट टॉपिक भी है तब भी हमने पूरी कोशिश की है कि हम उसको आपको अलग एक सेपरेट वीडियो प्रोवाइड करें, कभी भी आपको चीज़ों को सेग्रीगेट या सर्च करने में प्रॉब्लम ना हो। तो 80 चैप्टर्स हो चुके हैं। जिन बच्चों को लग रहा है कॉन्टिन्यूअसली लक्ष्मीकांत करा दीजिए, तो बच्चों अभी आपका चल रहा है, आप इन वीडियोस को देखिए। वैसे भी आपके 10 लेक्चर्स इसमें जो है वह रह गए हैं, है ना, 10 लेक्चर्स रह गए हैं, लगभग सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें तो हो चुकी हैं, कुछ कुछ एक क्रक्स हम कह सकते हैं रह गया। और लास्ट में जैसे कि बहुत छोटे छोटे से कॉन्सेप्ट्स की मतदान कैसे होता है, मतदान का व्यवहार क्या है, वो सारी चीज़ें, चुनाव के कानून है, चुनाव सुधार है, तो कुछ ऐसे टॉपिक्स जो कि मेंस पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है, ये आपके रह गए हैं। तो अब ये कहेंगे कि अब हाथी पूरा निकल गया है, केवल पूंछ रह गई है, बस वही वाला कॉन्सेप्ट आपका polity के लिए बचा, सारा खत्म हो गया। तो अब आप जो 80 चैप्टर्स कर चुके हैं अभी तक, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है बच्चों, आपको नोट्स बनाने हैं, जो आपके बैकलॉग हो गए उसको पढ़ना है, रीडिंग करना है, रिवाइज करना है। ये सीरीज डेफिनेटली आपको काफ़ी हेल्प करने वाली है, प्रीलिम्स मेंस बोथ पर्सपेक्टिव है ना, क्योंकि हमने इसमें मेंस को भी काफ़ी कवर करके हम चले हैं। So this is Telegram channel आप सभी के लिए, at the rate Manju P W U P S C वाला, या तो सर्च करके ज्वाइन कर लो या स्कैन करके ज्वाइन कर लो, क्लास के इंफॉर्मेशन एंड सारी चीज़ों के लिए पीडीएफ नोट्स। सो इसमें हमें जानना है, ये ऐसा इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो कि आपके सिलेबस में भी सीधे तौर पे लिखा है। जैसे कि पंचायती राज अगर लिखा हुआ है तो सीधे तौर पर आपको जन प्रतिनिधित्व अधिनियम 1950 और 1951 भी देखने को मिल जाता है। इसके अलावा परिसीमन आयोग है, चुनाव के कुछ और नियम है, संबंधित कुछ आदेश है। चुनाव कानून, Election Law की अगर हम बात करेंगे तो देखो इसमें हमें ये सारी चीजें ही आखिर क्यों पढ़नी है। इलेक्शंस, इलेक्शन, इलेक्शन, ठीक है, Election Laws कि आखिर हमारा जो चुनाव है, चुनाव के जो नियम है, वो सारी चीजें किसके इर्द गिर्द घूमती हैं। आपको इलेक्शन के लिए लोकसभा, राज्यसभा।
विधान परिषद, विधानसभा, कितनी सीटें हों, जो सदस्य खड़े हों उनकी क्या योग्यताएं अयोग्यताएं हों, वोटर्स कौन होगा, क्या उसकी एज होगी, कहाँ पर हम ड्यूटी उच्चतम न्यायालय की सेट करेंगे, कहाँ पर हम ड्यूटी निर्वाचन आयोग की सेट करेंगे, कहाँ परिसीमन आयोग होगा, किस क्षेत्र को लेकर जो परिसीमन आयोग है वह चुनाव कराएगा, कॉन्स्टिट्यूएंसीज जो क्षेत्र की हम बात करते हैं, निर्वाचन क्षेत्र की जो बात करते हैं तो परिसीमन आयोग होगा, वहां से आप एक या एक से अधिक जो उम्मीदवार है वह खड़े होते हैं, वहां से इलेक्शंस होता है, इलेक्शंस के लिए कैसे चुनाव चिन्ह का आवंटन करा जाता है एंड ऑल। तो ये सारी जो चीजें हैं वह इन चार पांच चीजों में निहित है। मतलब चुनाव को लेकर क्या क्या लॉज बनाए गए, जैसे कि हम परिसीमन की बात करते हैं तो परिसीमन डेलिमिटेशन की अगर हम बात करें, डिलिमिटेशन जो आपका कमीशन है इसका मेन काम क्या होता है कि जनसंख्या के अनुपात में निर्वाचन जो क्षेत्र है उसको सम करता रहे। चूंकि बहुत अंतर हुआ नहीं था इसलिए अभी हम 2001 की जनगणना के आधार पर लोकसभा की जो सीटें हैं वह तय है। अब 26 में होगा, 2026 में, और तभी से आपका 106वां संविधान संशोधन लागू होगा जिसमें कि महिलाओं को 33% आरक्षण लोकसभा और विधानसभा में दिया गया है। जन प्रतिनिधित्व अधिनियम 1950 और 1951, तो यहाँ से हम अपनी बात को स्टार्ट करेंगे। फिलहाल मैं आपको एक मेंस का क्वेश्चन दिखाती हूँ। जन प्रतिनिधित्व अधिनियम के तहत भ्रष्ट आचरण के दोषी पाए गए व्यक्तियों की अयोग्यता के लिए प्रक्रिया को सरल बनाने की आवश्यकता है, टिप्पणी करें। ये 2020 का यूपीएससी मेंस का क्वेश्चन है। क्वेश्चंस कैसे आते हैं, क्योंकि अब सीधा लिखा हुआ ये टॉपिक तो प्रश्न भी सीधा आ गया कि जनप्रतिनिधित्व जो ये अधिनियम है, भ्रष्ट आचरण के दोषी पाए गए जो व्यक्ति हैं उनकी योग्यता की जो प्रक्रिया है उसका सरलीकरण किया जाए, है ना, उसकी योग्यता की जो प्रक्रिया प्रक्रिया का सरलीकरण किया जाए उसको लेकर जो प्रावधान है वह किया गया है। चलिए आइए, आखिर देखो बहुत कंफ्यूजन होता है, समटाइम्स हमें 1950 मिलता है, कभी कभी हमें 1951 मिलता है, कुछ लोगों को लगता है ये दोनों चीजें एक है बट इसमें अंतर है। हम उस पर भी बात करेंगे कि आखिर इसमें जो अंतर है वह है क्या। जन प्रतिनिधित्व अधिनियम, जन प्रतिनिधित्व अधिनियम, जन प्रतिनिधित्व, जन प्रतिनिधित्व अधिनियम, दो एक्ट है आपके, है ना, public representation act, public representation act, public representation तो हो गए, ठीक है। तो अब देखो कि यहाँ पर ये जो समटाइम्स आपको कहीं कहीं पी आर ए भी शॉर्ट में दिख जाता है, पी आर एंड ए, ठीक है। तो ये है आपके दो एक्ट, एक है 1950 का और एक है 1951 का। एक है आपका पीपल रिप्रेजेंटेशन एक्ट 1950, जन प्रतिनिधित्व अधिनियम 1950, है ना। और दूसरा है आपका 1951, 1951। चलो हम इन दोनों में अंतर की बात करते हैं, हम इन दोनों में अंतर की बात करते हैं, ठीक है। सबसे पहली बात देखो कि जब हम बात करेंगे 1950 की, तो बेसिकली इसमें लोकसभा, विधानसभा, इन सब के लिए सीटों के आवंटन की जो बात है वह की गई है कि कितनी सीटें होंगी, सीटों का जो आवंटन है वह कैसे किया जाएगा, सीटों का जो आवंटन है वह कैसे किया जाएगा, कितनी सीटें होंगी, विधानसभा की सीटें कितनी होंगी, किस राज्य में, ये सारी बातें, किसको अधिकार होगा एंड ऑल। तो सीटों का आवंटन और साथ में जो चुनाव क्षेत्र है उनका सीमांकन कैसे होगा, जो चुनाव क्षेत्र है, चुनाव क्षेत्रों का सीमांकन कैसे होगा, चुनाव क्षेत्रों का जो एक सीमा तय होगी वह कैसे तय होगी, ये बात भी इसमें कही गई है ना। So act to provide the allocation of seat, ये एक्ट किससे जुड़ा हुआ है, एलोकेशन ऑफ सीट से, एंड इसके अलावा preparation of electoral roll, preparation of electoral rolls, ठीक है, इससे जुड़ा हुआ है। अब देखो इसमें जो नहीं था वो हमने 1951 वाले में रख लिया। सीटों का आवंटन, चुनाव क्षेत्रों के सीमांकन की तो हमने बात कर ली, लेकिन यहाँ पर केवल हम सीटों तक सिमट के रह गए। अब आगे हमें ये भी देखना था कि इसमें जो सदस्य है या सुप्रीम कोर्ट की भूमिका है आखिर वो कहाँ पर होगी। तो यहाँ पर ये कहा गया कि हम दोनों सदनों की बात करें, है ना, दो सदनों, इसके अलावा राज्य की जो विधायिकाएं हैं, राज्य विधानमंडल, मतलब दोनों की ही बात हो गई, विधानसभा, विधान परिषद, भूल तो नहीं गए, ये क्या है, बाइकैमरल सिस्टम, द्विसदनीय विधायिका। तो इसमें ये कहा गया कि इसमें अर्हता, अयोग्यता, भ्रष्टाचरण आखिर क्या होगा इन सदनों के लिए। जैसे कि उम्र की बात करें, अगर मान लीजिए चेंज कर रहा होगा कि राज्यसभा लोकसभा के लिए, लोकसभा के लिए मान लीजिए 25 वर्ष से हमें 28 वर्ष करने की आवश्यकता होती है फॉर एग्जाम्पल, तो हम किसमें चेंज करेंगे, 1950 में, 1951, 1951 में। अगर हमें सीटों के आवंटन को चेंज करना है तो कहाँ चेंज होगा, पीआरए एक्ट जो 1950 है इसमें चेंज होगा, है ना। तो दोनों सदनों या राज्य विधानमंडलों की अगर हम बात करें तो इसमें सदस्यों की अगर हमारी अर्हता, योग्यता, अर्हता मतलब योग्यता है ना, क्या क्या उसमें क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, और हम अयोग्यताओं की बात करें, ये बताएगा कि भ्रष्ट आचरण क्या है। इसके अकॉर्डिंगली जो भ्रष्ट आचरण है आखिर वह क्या है, चुनाव संबंधी प्रावधानों के, चुनाव संबंधी प्रावधान चुनाव संबंधी प्रावधान ये इसमें लिखे हुए हैं। इसके अलावा देखो चुनाव को लेकर जो विवाद होते हैं ना, तो इन विवाद को कैसे देखा जाएगा, इन विवादों के लिए भी 1951 की बात जो है वह की गई है। तो एक मेन अंतर जो यहाँ पर आपको याद रखना है 50 और 51 में, कि इन दोनों में एक डिफरेंस आपको जो दिखाई देता है कि 51 में दोनों सदनों की बात करेंगे, इनमें अयोग्यता, योग्यता, भ्रष्टाचरण, इन सब की बात की गई। तो भ्रष्टाचरण क्या होगा, जैसे कि हाल फिलहाल की मैं एक घटना आपको बताती हूँ। सुप्रीम कोर्ट को ये कहना पड़ा था एक डिसीजन में अपने कि अगर मान लीजिए किसी उम्मीदवार के द्वारा अपनी जो शैक्षणिक योग्यता है, जो अपनी एकेडमिक जो क्वालिफिकेशंस है, अगर उसने वो गलत जानकारी दी है तो ये भ्रष्टाचरण नहीं माना जाएगा, है ना। भ्रष्टाचरण क्या है? रिश्वत, रिश्वतखोरी करना, गलत तरीके से वोट प्राप्त करने के लिए पैसे देना, उसको हम भ्रष्टाचरण मानेंगे। लेकिन जब हम बात करते हैं कि अगर क्या आपने अगर अपनी क्वालिफिकेशंस, एजुकेशन जो है अगर आपने वो गलत जानकारी दी है, तो चूंकि हमारे देश में हम जो उम्मीदवार को चुन रहे हैं उसका आधार शैक्षणिक नहीं है, इसलिए इसको भ्रष्ट आचरण नहीं माना जाएगा, भ्रष्ट आचरण नहीं माना जाएगा, है ना। ये बात जो है वह इसमें कही गई थी, भ्रष्ट आचरण। तो भ्रष्ट आचरण क्या है? रिश्वतखोरी, ये सारी चीजें होंगी, ठीक है। चलो आओ तो थोड़ी सी चर्चा 1950 की हम कर ले, थोड़ी सी चर्चा 1950 की हम कर ले। तो इसमें आपको कुछ आर्टिकल्स मैं आपको बताती हूँ। आर्टिकल हम बात करेंगे 81 और 170, आर्टिकल 81 एंड 170 ये संसद और राज्यों की विधानसभा में अधिकतम सदस्यों की जो अधिकतम सीटों की जो संख्या है उसकी बात करेगा। लोकसभा और राज्यों की विधानसभा में सीटों का जो आवंटन है इसके प्रावधान की बात जो है वह इसमें करी गई है, ठीक है। और इसमें उन प्रावधानों की बात की गई है कि आखिर किसके आधार पर सीटों का आवंटन होगा, किस आधार पर, किस आधार पर, किस आधार पर सीटों का आवंटन होगा, किस आधार पर सीटों का आवंटन होगा, वो प्रावधान भी इसमें लिखे हुए हैं, वो प्रावधान भी इसमें लिखे गए हैं। मतलब उन सिद्धांतों की बात भी की गई है जिन सिद्धांतों के आधार पर आपने सीटों का आवंटन किया गया है, तो उन सिद्धांतों को लिखा है इसमें, है ना, उन सिद्धांतों को लिखा गया है किसमें, 1950 वाले एक्ट में। तो ज्यादातर ये आपका सीटों से संबंधित होगा। 88, 81 एंड 170 आपका राज्यों, लोकसभा और राज्यों की विधानसभा और विधान परिषदों में कितनी सीटें होंगी उसके लिए। इसके अलावा देखो निर्वाचन क्षेत्रों का जो परिसीमन होगा उसकी प्रक्रियाएं निर्धारित करेगा। तो परिसीमन करने का काम तो परिसीमन आयोग का है, लेकिन परिसीमन की जो प्रक्रिया निर्धारित होगी कि किस प्रक्रिया के आधार पर आप करोगे, वो प्रोसेस आपको 1950 में मिलेगी, क्योंकि यहाँ पर सीटों की बात की गई और निर्वाचन क्षेत्र आप सीटों के हिसाब से ही तो रखते हो कि इतने लोग जो होंगे वह इस सीट पर वोट देंगे, इस जगह पर वोट देंगे। तो निर्वाचन क्षेत्रों को आपने जो तय करेगा परिसीमन आयोग, उसकी जो प्रक्रिया है वह 1950 में दी गई है। ठीक है, अब देखो आर्टिकल 171 की बात भी यहाँ पर की गई है कि जो आपका आर्टिकल 171 है किससे संबंधित है? विधान परिषदों से, जो उच्च सदन होते हैं राज्यों के, जैसे कि राज्यसभा केंद्र में है, है ना। तो आर्टिकल 171 में ये कहा गया है कि किसी भी राज्य की जो विधान परिषद होगी, मतलब राज्यों का जो उच्च सदन होगा, तो विधान परिषद में अधिकतम सीटों की संख्या कितनी होगी, अधिकतम सीटों की जो संख्या है वह कितनी होगी, इस बात का निर्धारण भी आपका जो अ, अ, एक्ट है ये 1950 का ये करेगा। ठीक है, ना केवल अधिकतम बल्कि हम यहाँ पे न्यूनतम भी लिख देते हैं कि अधिकतम कितनी होगी और कम से कम कितनी होगी। तो मिनिमम और मैक्सिमम जो सीट्स होंगी विधान परिषद के लिए उसके निर्धारण की बात इसमें कही गई है। इसके अलावा देखो एक बात और तय इसमें आप याद रखो कि बेसिकली ये तो इसमें आधारों की बात की गई है, कुछ सिद्धांतों की बात की गई है, लेकिन यहाँ पर वास्तविक आवंटन किस पे छोड़ दिया गया है? प्रावधान तो आर्टिकल्स में किए गए हैं, वास्तविक आवंटन 1950 में छोड़ दिया है, क्योंकि इसके हिसाब से ही सीटों की बात होगी। इसके अलावा मतदाताओं की क्या योग्यता होगी वो निर्धारित करने का ये जो काम है वह करेगा। ठीक है, मतदाताओं की क्या योग्यता होगी वो बात ये निर्धारण करने का काम भी आरपीए एक्ट किसका है, आ, आ, ये निर्धारण करने का काम भी जो आपका पीआरए एक्ट है, नॉट आरपीए। तो पीआरए जो एक्ट है पब्लिक रिप्रेजेंटेशन एक्ट, इसलिए मैं पीआरए बोल रही हूँ, पीआरए एक्ट 1950 का है। ठीक है, अब इसके अलावा देखो कि ये अधिनियम ना राष्ट्रपति को कुछ शक्ति देता है। ये अधिनियम क्या करता है? राष्ट्रपति को शक्ति देता है। किस बात की शक्ति? राष्ट्रपति को शक्ति देता है कि वह चुनाव आयोग, निर्वाचन आयोग, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, चुनाव आयोग के परामर्श से, चुनाव आयोग के परामर्श से जो चुनाव क्षेत्र है उनकी संख्या का निर्धारण कर सकें। चुनाव क्षेत्रों की संख्या को सीमित कर सकें। तो यहाँ पे चुनाव क्षेत्रों की संख्या को सीमित करने की शक्ति किसके पास है? राष्ट्रपति के पास है, क्योंकि ये जो एक्ट है आपका पीआरए ये दे रहा है। और ये कैसे होगा? तो चुनाव जो आयोग है, चुनाव आयोग है, चुनाव आयोग के परामर्श के साथ ही ये काम जो है वह होगा। ठीक है, साथ ही इसमें यह भी कहा गया है कि चुनाव क्षेत्र में जो निर्वाचक होंगे उनकी योग्यता योग्यता की बात जो है वह क्या होगी, मतलब यही बात इसमें कही गई कि मतदाताओं की योग्यता योग्यता की बात जो है वह करेगा।
इसके अलावा मतदाता सूची तैयार करने, खाली सीटें भरने के तरीके क्या होंगे, प्रक्रियाओं का निर्धारण करने का काम भी ये करेगा। ठीक है, इसके अलावा कुछ और प्रावधानों की बात भी इसमें की गई है, जैसे कि देखो राज्यसभा में संघीय क्षेत्र के प्रतिनिधियों की सीटों की प्रक्रिया क्या होगी। राज्यसभा में कुछ मनोनीत राज्य के सदस्य होंगे राज्यसभा में, राज्यसभा मतलब राज्यों का सदन जो कि राज्यों के हितों के लिए काम करता है, तो उसमें केंद्र शासित प्रदेशों के लिए भी होते हैं। और राज्यसभा के लिए सीटों के आवंटन के लिए क्या किया गया है, कितनी सीटें होंगी, तो उनकी सीटों और सब कितने राज्यों को कितनी सीटें दी जाएंगी, संविधान की चौथी अनुसूची में लिखा है। वो यहाँ पे प्रावधान नहीं मिलता है आपको, लेकिन उसमें एक प्रक्रिया की बात यहाँ पर करी गई है। ध्यान रखना इस बात को कि राज्यसभा की सीटों की बात इसमें नहीं कही गई है, इसमें यह कहा है कि राज्यसभा में जो संघीय क्षेत्र है, मतलब जो कि अगर केंद्रों की हम बात करें तो संघीय क्षेत्रों के जो प्रतिनिधियों को चुना जाएगा, संघीय क्षेत्रों के संघीय क्षेत्रों के जो प्रतिनिधि होंगे, ठीक है, इन प्रतिनिधियों को चुनने के लिए इन सीटों की क्या प्रक्रिया होगी, इन सीटों के लिए क्या प्रक्रिया अपनाई जाएगी, ये बात इस पीआरए एक्ट 1950 में लिखी हुई है। आया समझ में? तो प्रिपरेशन ऑफ इलेक्टोरल रोल, मतदाताओं, मतदाता सूची तैयार करना, ये सारी बातें हो गई। आया समझ में? ये है आपका जन प्रतिनिधित्व अधिनियम 1950। एक बार फिर से देख लेते हैं, फिर 1951 की तरफ चलते हैं कि यहाँ पर हमने कुछ चीजों की बात की कि जैसे कि हम सबसे पहले तो सीटों की बात करेंगे, तो लोकसभा और राज्यों की विधानसभा और विधान परिषदों में सीटें कितनी होंगी। इवन अगर आर्टिकल 171 जो कि विधान परिषद की बात करता है तो विधान परिषद में अधिकतम और न्यूनतम सीटें कितनी होंगी उसकी बात की गई। राष्ट्रपति को ये शक्ति दी गई है कि चुनाव आयोग के परामर्श से चुनाव क्षेत्रों की जो संख्या है उसको ये लिमिटेड कर सके। राज्यसभा में संघीय क्षेत्रों के जो प्रतिनिधि है उनकी प्रक्रिया क्या होगी उसके लिए आर्टिकल 81, आर्टिकल 170 किससे संबंधित होगा लोकसभा। एक बार आपको आर्टिकल 81, आर्टिकल 170, आर्टिकल 171 और आर्टिकल 172 इन सभी आर्टिकल्स की चर्चा इस चैप्टर में, सो प्लीज याद कर लेना इसको, ये आपकी ड्यूटी होगी। आओ जरा एक क्वेश्चन बताओ, जन प्रतिनिधित्व अधिनियम 1950 के प्रावधानों पर विचार कीजिए। यह अधिनियम प्रत्येक संसदीय निर्वाचन क्षेत्र के लिए प्रत्यक्ष चुनाव का प्रावधान करता है, जिससे निर्वाचक और प्रतिनिधि के बीच में प्रत्यक्ष संपर्क सुनिश्चित हो पाए और इससे निर्वाचन प्रक्रिया को सहभागी बनाने में मदद मिले। फिर से पढ़ो, प्रत्येक संसदीय निर्वाचन क्षेत्र के लिए प्रत्यक्ष चुनाव का प्रावधान करता है, निर्वाचक और प्रतिनिधि के बीच एक संपर्क हो पाए।
यह निर्वाचन क्षेत्रों के परिसीमन का प्रावधान करता है। तुमने परिसीमन की प्रक्रिया तो कर ही रहा था ना। यह अधिनियम लोकसभा में सभी राज्यों को उचित प्रतिनिधित्व प्रदान कर देश की संघीय राज्य व्यवस्था को मजबूती देता है। लोकसभा में सभी राज्यों को उचित प्रतिनिधित्व, हमने देखा सीटों का आवंटन हो या सीटों के आवंटन की प्रक्रिया हो, इन सभी के लिए जो आपका पीआरए एक्ट है, तो यहाँ पर ये तीनों ही जो कथन है वो क्या है? क्या हम ये कह दें कि ये सभी कथन सही है? एग्जैक्टली कहना ही पड़ेगा क्योंकि सारी चीजें इसमें सही लिखी हुई हैं। तो सीटों से संबंधित है, निर्वाचन से संबंधित है, है ना, परिसीमन की प्रक्रिया से संबंधित है। एक प्रश्न और आ जाओ, अगर आपसे कोई ये पूछे कि जो आरपीए एक्ट है 1950 इसके उद्देश्य क्या है, तो चूंकि देखो सीटों की आवंटन की बात की गई, जनसंख्या के अनुपात में जो निर्वाचन क्षेत्र है उनको समान करने की बात की गई है। आओ देखते हैं लिखा क्या क्या है। लोकसभा और राज्य विधानसभाओं और राज्य विधान परिषदों में सीटों का आवंटन, इसमें तो कोई कंफ्यूजन ही नहीं है। आर्टिकल आपने देखे कि यहाँ पे आर्टिकल एक तो कौन सा है, 81 है और आर्टिकल 170 है, ठीक है। चुनाव के प्रयोजनार्थ, प्रयोजनार्थ मतलब उद्देश्य से निर्वाचन क्षेत्रों का परिसीमन, बिल्कुल सही। मतदाताओं की योग्यता योग्यता सूची तैयार करना और सीटें भरने का जो तरीका है वो क्या होगा, तो ये सारी चीजें जो है वह किसमें लिखी हुई है, जो आपका ये पीआरए एक्ट 1950 है, इसमें ये बात कही गई है। तो अब देखो इस क्वेश्चन, ख्याल है कि ये जो क्वेश्चन है योग्यता अयोग्यता का, ये 1951 वाला है। तो पहले हम समझते हैं कि अब जो 1951 वाला है आखिर वो क्या है। जन प्रतिनिधित्व अधिनियम 1951 है ना। तो अब ये देखो कि ये क्या कर रहा है, जो दोनों सदन है, दोनों सदन है, है ना, राज्य और केंद्र की अगर हम बात करें तो यहाँ पे योग्यता अयोग्यता किसका निर्धारण कर रहा है। अब यहाँ पे सदस्यता के लिए ये इंपॉर्टेंट है, सदन की सदस्यता के लिए योग्यता निर्योग्यता या अयोग्यता विनिर्दिष्ट करना इसका काम होगा। जो भी भ्रष्ट प्रथाएं हैं उस पे अंकुश लगाने का काम होगा। और सबसे बड़ी बात है कि अगर किसी तरह का विवाद होता है तो विवाद की प्रक्रिया निर्धारण करना, ये 1951, तो 50 जो है वह सीटों से संबंधित था, 51 में विवाद योग्यता अयोग्यता की जो बात है वह आ गई और भ्रष्ट प्रथाओं की बात आ गई। योग्यता अयोग्यता ऑब्वियस सी बात है कि अगर किसी ने कोई भ्रष्ट आचरण किया उस आधार पर उसको अयोग्य घोषित किया जाता है, है ना। सो अगर विवादों का निपटारा कुछ करना तो सुप्रीम कोर्ट करेगा, कैसे करेगा वो सारी बात भी आपको 1951 के एक्ट में मिल जाती है। अब महत्व की हम बात करेंगे तो महत्व आखिर क्या है, तो ये अधिनियम भारतीय लोकतंत्र के सुचारू संचालन के लिए महत्वपूर्ण है, क्योंकि आपराधिक पृष्ठभूमि वाले जो व्यक्ति है उनके प्रवेश को प्रतिबंधित करके भारतीय राजनीति को अपराध मुक्त करेगा। हालांकि ये डीक्रिमिनलाइज करना या इस तरह के एक्ट में कोई प्रावधान करने से हमारी सामाजिक राजनीतिक व्यवस्था सुधर, सुधर, सुधर जाए, रिफॉर्म हो जाए, ये संभव है, है ना। ऐसा क्यों है? क्योंकि चीजें एक्ट बनाने से नहीं बदलती। जैसे कि 1990-80 के दशक में जब दहेज प्रथा, दहेज कानून आपने देखा था, निषेध कानून आ गया था, और उसके बाद भी आज भी आप दहेज की जो प्रथाएं हैं, दहेज के जो केसेस हैं वह देखते हैं।
इवन शायद 2017 की बात मैं आपको बता रही हूँ कि एक सांसद के द्वारा, एक जो एमपी था, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, सांसद सदस्य के द्वारा एक रिपोर्ट में ये कहा गया था कि अभी भी लाखों जो हत्याएं हैं, हालांकि केसेस उतने उजागर नहीं हो पाते हैं पब्लिकली, लेकिन वो दहेज के कारण हो रहे हैं। तो भ्रष्ट आचरण पे रोक लगाना, भ्रष्ट आचरण केवल आप एक्ट बना दें उससे वो चीजें लागू हो जाएं। आज भी हम सभी को पता है कि आखिर राजनीति में युवा या फिर ऐसे लोगों की भागीदारी नहीं है जो कि खुद को सोचते हैं कि यार हम तो एक सरल जीवन जीना चाहते हैं और हम अब मतलब थोड़ा थोड़ा बहुत भी अगर वो इज्जत से उनको प्यार होता है अपनी, तो राजनीति जैसी जगह पर नहीं जाते हैं। उनमें अंदर नैतिकता अगर है तो वो राजनीति नहीं करते हैं। तो यहाँ पर आखिर ऐसा क्यों है? क्योंकि राजनीति को कहीं ना कहीं वही बात होगी महात्मा गांधी वाली की, वो कहते हैं कि राजनीति ने हमें एक सांप की कुंडली की तरह जकड़ रखा है। राजनीति, ये बात सही है, उन सभी चीजों से जो अभी राजनीति उनसे ऊपर है जो हमारे राजनेता करते हैं। समझो इस बात को, जो राजनेता कर रहे हैं वो राजनीति नहीं है, ठीक है। जो राजनेता कर रहे हैं, क्योंकि राजनीति का मतलब तो होता है कि जैसे कि हम कहते हैं ना, रा, रा, फलों का राजा आप, मतलब सबसे ज्यादा गुण वाला, तो जो नीतियों का राजा एक तरह से हम कहते हैं, या फिर नीतियों पे जो राज करने वाला है, कि नीतियों में जो सर्वश्रेष्ठ नीति होगी वो राजनीति होगी। लेकिन अभी क्या है कि राजनीति का मतलब हमने केवल दो गुलापन देखा, राजनीति का मतलब हमने केवल, तो एक नेगेटिव अगर हम इम्पैक्ट हो रहे हैं इस वर्ड से कि कोई अगर हमारे साथ गलत कर दे, मैनिपुलेट करे, गलत चीजों को कहे, तो हमें लगता है कि नहीं वो जो है वह राजनीति कर रहा है। तो राजनीति हमने एक नेगेटिव टर्म में ले लिया और इसके पीछे सबसे बड़ा कारण है भ्रष्टाचार। इसके पीछे सबसे बड़ा कारण है जो दागदार लोग हैं, जो क्रिमिनल जिनका बैकग्राउंड है, ऐसे लोगों के सक्सेस होने के चांसेस ज्यादा रहते हैं राजनीति में। उनको डर नहीं होता कोई मार दे, कहीं किसी को पीट दिया, आपने से मजबूत मिला आपको पीट के चला गया, आपसे कमजोर मिला आपने मार दिया। तो यहाँ पर बस यही सारी चीजें जो है वह चलती रहती हैं, ठीक है। तो बहुत कम लोग आप देखेंगे कि खैर अब तो अच्छी बात है कि सांसद में, संसद में आप जो उच्च पदों पर या फिर जो मंत्री मिनिस्टर्स आप देखते हैं, कुछ आपको बहुत अच्छे बैकग्राउंड्स के दिख जाते हैं, पढ़े लिखे दिख जाते हैं, डिग्रियां उनको दिख जाती है, मतलब आपको योग्य दिखते हैं, है ना, ये सारी चीजें हैं। तो उम्मीदवार को अपनी परिसंपत्ति और देनदारी को घोषित करने के लिए चुनाव खर्च का ब्यौरा जो है वह सार्वजनिक करना होगा। अगर आपने ये गलत दिया है तो ये भ्रष्टाचार के अंतर्गत आएगा, ये भ्रष्टाचरण के अंतर्गत आएगा और इसके आधार पर आपको अयोग्य घोषित किया जाएगा। चुनाव सुधार के लिए इस तरह के कानून इसमें बनाए गए हैं। साथ ही सुप्रीम कोर्ट के द्वारा भी कई बार इस बात को कहा गया। सुप्रीम कोर्ट ने चुनाव सुधार के लिए जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक होगा अगले की क्लास का, ये भी कहा कि अपनी शैक्षणिक योग्यता आप बताएं एटलीस्ट, क्योंकि एक जो आपको वोट कर रहा है उसके पास ये, उसको ये राइट है, उसको ये सूचना का अधिकार है, है ना, ये वाली बात है। तो चुनाव खर्च का ब्यौरा सार्वजनिक करने को अनिवार्य बनाता है। यह प्रावधान सार्वजनिक निधि के उपयोग या व्यक्तिगत लाभ के लिए शक्ति के दुरुपयोग के संबंध में उम्मीदवारों की जवाबदेही और पारदर्शिता को सुनिश्चित करेगा। ठीक है, तो सार्वजनिक निधि का उपयोग व्यक्तिगत लाभ के लिए अगर ऐसा तो खैर कभी नहीं होता, आप सभी जानते हैं कि जो आपके आसपास अगर विधायक, पार्षद इस तरह के लोग भी होंगे तो उनकी संपत्ति में दो चार साल में बड़ा इजाफा हो जाता है। और उसके पीछे रीजन क्या होता है कि जो सारा पैसा आता है वो उनके घर में ही जाता है, क्योंकि भाई भ्रष्टाचार वाली बात होगी। बूथ कैप्चरिंग, घूसखोरी, शत्रुता को बढ़ावा देना। अब देखो भ्रष्ट प्रथाएं हैं क्या, भ्रष्ट प्रथाएं जो है वे आखिर है क्या, कि जैसे कि आप बूथ कैप्चरिंग कर रहे हैं, what is booth capturing. जब हम चुनाव सुधार की बात करेंगे तो चुनाव सुधार में हम इस चीज को पढ़ते हैं कि बूथ कैप्चरिंग जो है इसको रोकने के लिए काम किया गया था, ठीक है। और ये किया गया था 1996 के पहले जो चुनाव सुधार हुए थे। चुनाव सुधार को हम कुछ दशकों में जानते, जैसे कि 1996 हमने एक तिथि निर्धारित कर ली वर्ष, उसके पहले के चुनाव, 96 के चुनाव, उसके बाद के चुनाव। तो 1996 के पहले के जो चुनाव चुनाव सुधार थे उसमें बूथ कब्जा करना, मतलब जैसे उसमें कहा था कि चुनाव को हम रद्द घोषित कर देंगे, जैसे कि अपने मतदान पेटियां लूट ली, ईवीएम लूट लिया, है ना, वहां बूथ कैप्चर कर लिया, या फिर आपने कैप्चर करके या फिर डर दिखा के अपने पक्ष में अपने समर्थन में वोट डलवा दिए, सो इसको हम बूथ कैप्चरिंग मानेंगे। तो बूथ कैप्चरिंग है, घूसखोरी है, शत्रुता को आपने बढ़ावा दिया, इस तरह की भ्रष्ट प्रथाएं जो है, ठीक है, स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव आयोजन सुनिश्चित करने में ये हेल्प करेगा, लोकतांत्रिक व्यवस्था के लिए अनिवार्य शर्त है। तो ये इसकी कुछ हमने यहाँ पे इंपॉर्टेंट बातें देखी। अब चलो चलते हैं, कुछ और चीजें मैं आपको इसमें लिखवा देती हूँ कि आपका जो पब्लिक रिप्रेजेंटेशन एक्ट 1951 है, जन प्रतिनिधित्व जन प्रतिनिधित्व अधिनियम 1951, जन प्रतिनिधित्व अधिनियम 1951, ठीक है। अब देखो तो इस एक्ट में क्या है कि सबसे पहली बात तो ये लिख लूं कि इसमें दोनों सदनों के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट यही है, दोनों सदनों दोनों सदनों और दोनों जगह के राज्य व केंद्र, ठीक है, सदस्यता हेतु योग्यता योग्यता, सदस्यता हेतु योग्यता अयोग्यता, ठीक है, चुनाव विवाद, भ्रष्टाचरण, चुनाव विवाद, भ्रष्टाचरण संबंधित मुद्दे, चुनाव विवाद, भ्रष्टाचरण संबंधित मुद्दे, ठीक है। अब देखो ये किसमें लिखा क्या क्या है, जैसे कि इसमें ये कहा कि संसद और जो राज्य की विधायिकाएं हैं, कुछ प्रावधानों की मैं आपसे बात कर रही हूँ कि संसद है और राज्य की विधायिकाएं हैं, ठीक है। इन विधानमंडल में भी योग्यता अयोग्यता की बात इसमें करी गई है। योग्यता और अयोग्यता के प्रावधान क्या-क्या होंगे, ठीक है। आम चुनाव की अधिसूचना कैसे जारी होगी, जनरल इलेक्शन कौन से होते हैं, जनरल इलेक्शन या आम चुनाव, तो आम चुनाव की अधिसूचना की बात इसमें करी गई। चुनाव संचालन के लिए प्रशासनिक मशीनरी क्या होगी, प्रशासनिक मशीनरी, चुनाव संचालन कैसे होगा, इसके लिए प्रावधान किए गए हैं, ठीक है। अब देखो चुनाव संचालन के कुछ और भी विषय हैं, जैसे कि उम्मीदवार का नामांकन, मतदान, मतगणना, चुनाव खर्च, ये सारी चीजें भी इसमें लिखी हुई हैं। जैसे कि चुनाव खर्च, मतदान कैसे होगा, ठीक है, मतगणना कैसे होगी, मतदान कैसे होगा, मतगणना कैसे होगी, जो उम्मीदवार खड़े हुए हैं उनके बारे में, प्लस उम्मीदवार के कुछ एजेंट भी होते हैं ना, तो उनके बारे में, उन एजेंटों के बारे में भी जो प्रावधान है वह आरपी एक्ट 1950, पीआरए एक्ट 1951 में किया गया है, ठीक है। इसके अलावा चुनाव के विवाद, अच्छा ये सब तो हो गया, ठीक है। अब देखो कि बेसिकली उपचुनाव, ये केवल आम चुनाव की बात नहीं की गई है। आम चुनाव जो पाँच साल में होते हैं, अगर हम यहाँ पर उपचुनाव की बात करते हैं तो यहाँ पे उपचुनाव की चर्चा भी की गई है। उपचुनाव मतलब मान लीजिए कि कहीं पर एक दो सीटों के लिए चुनाव होता है, कारण कुछ भी हो सकता है कि उम्मीदवार की मृत्यु हो गई हो, अन्य कारणों से रिक्त हो, पार्टी ने निकाल दिया है, तो यहाँ पे उपचुनाव के लिए सीटों को भरना, उपचुनाव के लिए सीटों को भरना, ठीक है, ये प्रावधान भी इसमें किए गए हैं। तो ये जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1950। अब जरा इस प्रश्न का मुझे आंसर दो। राजनीतिक दल चुनावी बॉन्ड प्राप्त करने के हकदार हैं, वह किसके तहत पंजीकृत है? चुनावी बॉन्ड, हालांकि अब आप सभी को पता है कि चुनावी बॉन्ड जो है, ठीक है, उसको आज संवैधानिक सुप्रीम कोर्ट ने हाल ही के अपने निर्णय में घोषित कर दिया है। एसबीआई ने हालांकि कुछ टाइम भी मांगा था, बट सुप्रीम कोर्ट ने इस चीज़ को नहीं माना। तो जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1951, 1950, 2002 या चुनाव संबंधित आदेश।
अच्छा ये बताओ, अभी तक हमने 1950 की जब बात की, पीआरए एक्ट 1950, तब हमने देखा कि इसमें सीटों के आवंटन की बात की, इसमें बात की गई है राजनीतिक दल, तो हमने कहा कि उम्मीदवार, उम्मीदवार के एजेंट, उनकी प्रक्रिया क्या होगी, उन सभी की बात की गई ना। तो ये आपका कौन सा एक्ट हो जाएगा, तो 1951 एक्ट है, इसके तहत जो पंजीकृत होगा वो। अब हम चलते हैं परिसीमन अधिनियम 2002, ठीक है। परिसीमन आप सभी जानते हैं, परिसीमन का मतलब क्या होता है कि देखो सबसे पहले मान लीजिए कि पूरे देश को हमने चुनाव के उद्देश्य से कुछ भागों में बांट लिया, चुनाव के उद्देश्य से, चुनाव के उद्देश्य से कुछ भागों में बांट लिया, ठीक है। इसको क्या कहेंगे, निर्वाचन क्षेत्र, इसको क्या कहेंगे, कॉन्स्टिट्यूएंसीज। निर्वाचन क्षेत्र, चुनाव क्षेत्र, सामान्य भाषा में इनको सीट भी कह दिया जाता है, जैसे कि लोकसभा के लिए 543 है कॉन्स्टिट्यूएंसीज, ठीक है। अब देखो तो ये हो सकता है कि यहाँ पे जनसंख्या 10 लाख है, यहाँ पे 50 लाख है, यहाँ पे 2 करोड़ है। तब ऐसे में क्या किया जाए, यहाँ पे जनसंख्या जो 10,000 है, यहाँ पे 50,000 है, यहाँ पे 1 लाख है। तो यहाँ पर क्या किया गया कि बेसिकली जनसंख्या के अनुपात में आपने इन क्षेत्रों को सम करने की कोशिश की। जनसंख्या के अनुपात में, जनसंख्या के अनुपात में क्षेत्रों को बराबर, है ना, या सम करने की कोशिश की गई कि ठीक है, ऐसा ना हो कि यहाँ पे 2 करोड़ है, एक जगह 50 लाख है, कोशिश ये की जाए कि 1 करोड़ 10 लाख के आसपास लोग हों, मतलब इस तरह की कुछ कोशिश है। तो यहाँ पर क्या किया गया कि बेसिकली परिसीमन आयोग डीलिमिटेशन का काम यही है। डीलिमिटेशन क्या करता है, अब देखो जनसंख्या के अनुपात में तो ऑब्वियस सी बात है, जनसंख्या की जानकारी आपको कैसे मिलेगी, सेंसस से मिलेगी, जनगणना से मिलेगी। जनगणना, सेंसस से आपको इस बात की जानकारी मिलेगी। तो जनगणना के आधार पर जनसंख्या के अनुपात में क्षेत्रों को बराबर करने का काम जो है वह निर्वाचन आयोग, वह परिसीमन के द्वारा किया जाता है। अब ये देखो लास्ट जो इंपॉर्टेंट है, अब अगला 2026 में होगा, इसलिए आपको याद रखना है 2002 में लास्ट हुआ था और ये चौरासीवें संविधान संशोधन था और इसके तहत 2026 तक के लिए चीजों को स्थिर कर दिया था कि अभी आप लोकसभा की 543 सीट देखते हैं तो इस बार भी जो 18वीं लोकसभा के चुनाव हुए वो भी पाँच सौ तैंतालीस के लिए, बट अब ये सीटें चेंज हो जाएंगी क्योंकि अब जनसंख्या औसतन रूप से बढ़ गई। बहुत पच्चीस सालों में बहुत फर्क नहीं आया, लेकिन अब एक मतलब अभी तक इतना फर्क नहीं आया दस पंद्रह सालों में, लेकिन पच्चीस सालों में ठीक ठाक फर्क आ जाएगा। जनसंख्या बहुत इधर की उधर हो जाएगी, क्षेत्रों में चीजें असम हो गई होगी और इसलिए यहाँ पे ये किया जाता है। तो संसद और विधानसभा के क्षेत्रों का पिछला सीमांकन अगर हम देखें तो पहले तो नाइनटीन सेवेंटी वन की जनगणना पर आधारित था, लेकिन यहाँ पर है ना चौरासीवें संविधान संशोधन ने ये कहा कि दो हज़ार छब्बीस की जनगणना के आंकड़े जब तक जारी नहीं हो जा रहे हैं तब तक उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना के आधार पर किया जाएगा। बाद में एक और संविधान संशोधन किया गया जिसमें कहा कि ठीक है दो हज़ार एक की जनगणना के आधार पर जो चीजें हैं वह की जाएंगी, विधानसभा के क्षेत्रों का परिसीमन दो हज़ार एक की जनगणना के आधार पर किया जाएगा, ये बात इसमें कही गई। ठीक है, तो देखो विभिन्न निर्वाचन क्षेत्रों में आप देखेंगे कि देश के भागों में असमान जनसंख्या हो-, होती है, असमान जनसंख्या वृद्धि होती है। एक ही राज्य में अगर हम देखेंगे तो जो लोग हैं, जो मतदाता है, वह एक जगह से दूसरी जगह पर आते जाते रहते हैं, एक शहर से दूसरी, अ, शहर जाते आते रहते हैं, एक तरह से एक सतत जो क्रम है वो चलता रहता है। और इसलिए हमारे यहाँ निर्वाचन क्षेत्रों में क्या है, एक असमानता देखने को मिलती है, इसके आकार में असमानता देखने को मिलती है। और इसलिए परिसीमन, नाम ही क्या है, परिसीमन, फिर से जो उसकी सीमा है वह निर्धारित करना, फिर से उसका सीमन करना, तो यहाँ पर इसको सीमांकन आयोग भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है इसको? सीमांकन आयोग भी कहा जाता है। ठीक है, डीलिमिटेशन कमीशन। तो यहाँ पर संविधान एटी, अ, संविधान के अगर हम आर्टिकल की बात करें तो अनुच्छेद बयासी और एक सौ सत्तर प्रत्येक राज्य को, प्रत्येक राज्य को क्षेत्रीय निर्वाचन क्षेत्रों में, प्रत्येक राज्य क्षेत्र को क्षेत्रीय निर्वाचन, अ, अ, क्षेत्रीय निर्वाचन क्षेत्रों में बंटवारा, क्षेत्रों में बंटवारा तथा पुनर्स्थापना का प्रावधान, तथा पुनर्स्थापना का प्रावधान किया गया। और ये जो प्रावधान किया गया वो किसके आधार पर? बेस्ड ऑन सेंसस, जनगणना के आधार पर, जनगणना के आधार पर। साथ ही देखो कि अगर आर्टिकल 330 और 332 की बात करेंगे, आर्टिकल और समझो, आर्टिकल 330 एंड 332 इसके हिसाब से आप देखेंगे कि जो एस सी एस टी की जो सीटें रहती है ना, एस सी एस टी सीटों का आवंटन, तो ये जो आवंटन है इसको चेंज करना, ये भी कौन करेगा? आप देख लिया कि इस जगह पर एस सी एस, जैसे कि आपने देखा कि निर्वाचन क्षेत्रों में से कुछ सीट ऐसी होती है जो कि मान लीजिए एस सी एस टी या किसी अन्य वर्ग के लिए इसको निर्धारित कर दिया गया, क्योंकि यहाँ पे जनसंख्या कंपैरेटिवली इस कम्युनिटी की ज्यादा थी। तो अब जब लोग सतत रूप से एक जगह से दूसरी जगह पे आ रहे हैं, जा रहे हैं, तो इसलिए क्या होगा कि अब हमें इनमें भी चेंजेस करने की जरूरत पड़ेगी। तो 330 और 332 जो आर्टिकल है वह ये कहता है कि लोकसभा और विधानसभा में जो एस सी एस टी सीटों का आवंटन है इसका भी पुनर्निर्धारण जो है वह किया जाएगा, क्योंकि जनसंख्या हो सकता है कभी इधर उधर ज्यादा चली गई तो उसका उस समुदाय का जो अभी तक ज्यादा वहां पे अनुपात था वो ना रहा हो, है ना, या फिर कहीं पे ज्यादा हो गया हो, तो इन दोनों ही परिस्थितियों में ये जो काम है वह करा जाएगा। ठीक है, क्लियर है। तो बेसिकली परिसीमन आयोग करता क्या है, तो एक शब्द में अगर हम कहें तो निर्वाचन क्षेत्रों में एक रूपता का काम, निर्वाचन क्षेत्रों में एक रूपता। अब इस बार यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा था कि अब तक कितने निर्वाचन आयोग का जो गठन है, माफ कीजिए परिसीमन आयोग, अब तक कितने परिसीमन आयोग बन चुके हैं, ये आप मुझे आंसर देंगे कि कितने परिसीमन आयोग अब तक बन चुके हैं, कितने परिसीमन आयोग बन चुके हैं। ये 2024 का क्वेश्चन है और मैं क्लास में शायद करा भी चुकी हूँ, ये आप मुझे आंसर करेंगे। इतना क्लियर है? आगे चलते हैं। देखो ये सारी चीजें तो हो गई, अब कुछ कुछ हमने ऐसे भी नियम बना दिए कि कुछ पर्टिकुलर चीजों के लिए हमने कहा कि अब हमें कुछ और नियम चाहिए, तो हमने कहा चलो ऐसा करते हैं कि जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1950 हो गया, इक्यावन भी हो गया, परिसीमन भी हो गया, अब हम क्या करते हैं चुनाव को लेके कुछ और अधिनियम बना लेते हैं, कुछ और हम नियम बना लेते हैं, जैसे कि कि अलग से हमने संसद के लिए 1959 में एक अधिनियम बना लिया अयोग्यता निरोधक, और इसमें यह कहा कि अगर लाभ का पद पद धारक के संसद सदस्य चुने जाने के लिए अयोग्यता नहीं बनेगा। जैसे कि हमने कहा कि अगर राज्यपाल के पद की बात करें, राज्यपाल या राष्ट्रपति का पद क्या ला, लाभ का पद होगा, तो यहाँ पर मतलब कुछ कुछ आप ऐसे प्रावधान देखेंगे कि जिसमें अगर आप इस पद पर हैं तो उसको लाभ का पद नहीं माना जाएगा। तो इसके लिए अब प्रावधान चूंकि कहीं और थे नहीं, सीटों एक जगह सीटों की बात की तो दूसरी जगह योग्यता योग्यता की बात की, लाभ के पद की बात नहीं की, तो हमने कहा चलो अन्य नियम में डाल देते हैं, डाल दिया। एस सी एस टी आदेश अधिनियम 1976, यहाँ पे एस सी एस टी सूची में अगर समावेशन है, बहिष्करण का प्रावधान है, तो यहाँ पर संसद और विधानसभा निर्वाचन क्षेत्रों में प्रतिनिधित्व का जो पुनर्समायोजन करना है वो इसमें शामिल होगा। संघ को लेकर भी कुछ अधिनियम है कि संघ में अगर किसी तरह का परिवर्तन है, दिल्ली राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र सरकार जो सरकार अधिनियम 1991 दिल्ली को लेकर स्पेशली कुछ एक्ट्स है, तो यहाँ पर चुनाव कराने के लिए कुछ अलग अलग हमें और अधिनियम की जरूरत पड़ती है, उसके लिए ये अलग से जो अधिनियम है। इसके अलावा देखो राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति चुनाव के लिए 1952 राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति पद के लिए चुनाव से संबंधित कुछ मामलों का नियमन करना था। तो चूंकि चुनाव की बात चली रही है तो कहा चलो सभी के लिए, केंद्र के लिए भी देख लेते हैं, दिल्ली एनसीआर क्षेत्र के लिए भी देख लेते हैं, राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति के लिए तो एससी एसटी पुनर्समायोजन के लिए तो संसदों के लाभ का पद क्या होगा क्या नहीं होता, इन चार पांच चीजों के लिए हमने अलग से एक नियमों का जो समूह है वो बना दिया। ठीक है, अब देखो कुछ नियमावली बना ली, जैसे कि निर्वाचक की निबंधन नियम, निबंधन का मतलब क्या होता है, रजिस्ट्रेशन, पंजीकृत। अरे भाई हिंदी के भी शब्द टफ होते हैं, जरूरी नहीं है कि जो हिंदी मीडियम उसको सारे हिंदी के वर्ड्स। टर्मिनोलॉजी, भाषा, भाषा शब्दावली बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है, है ना। सो निर्वाचन का निबंधन नियमावली की कैसे पंजीकरण होगा, ठीक है। मतदाता सूची की बात करें, चुनाव संचालन के लिए समकालीन सदस्यता निषेध नियमावली है, लोकसभा राज्यसभा दल बदल के आधार पर नियमावली है, दोनों की 1985 ही है। राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति के लिए है, ठीक है, 1974। लोकसभा सदस्य राज्यसभा सदस्य के लिए नियमावली 2004 ही है कि संपत्ति और देनदारी आपकी कितनी होगी। तो यहाँ पर हमने कुछ नियमावली की जो बात है वह कर ली, ठीक है। तो बस यहाँ पर इन चीजों की बात की गई। तो परिसीमन हो गया, हाँ, जो पीआरए एक्ट 5051 है, कुछ अन्य नियमों की बात हो गई। एक और बात कि जैसे कि देखो भाई कि आप देखेंगे चुनाव चिन्ह है ना, किसी का साइकिल है, किसी का फूल, किसी का झाड़ू, किसी का हाथी, किसी का पंजा और किसी का फूल, ठीक है। तो यहाँ पर देखो कि चुनाव के जो आदेश हैं चुनाव चिन्ह को लेकर, जैसे कि हमने बात की थी कि मान्य राजनीतिक दलों की हम बात कर चुके, तब हम बात करते हैं कि राजनीतिक दलों में बेसिकली जो चुनाव चिन्ह का आवंटन है वह किया जाता है, राजनीतिक दलों को पंजीकरण कराना अनिवार्य है और यहाँ पर जो पंजीकरण और जो मान्यता प्राप्त दल होंगे उनको चुनाव चिन्ह या फिर जिसे राष्ट्रीय स्तर पर मान्यता प्राप्त दल होंगे उनको क्या होगा, चुनाव चिन्ह उनके लिए आरक्षित रखे जाएंगे। तो यहाँ पर देखो चुनाव चिन्ह आदेश 1968 संसद और विधानसभा क्षेत्रों से संबंधित जो राजनीतिक दल है उसके लिए चुनाव चिन्ह का ब्यौरा देगा, आरक्षण करेगा, उन्हें कोई विकल्प चाहिए विकल्प देगा, आवंटन का प्रावधान करेगा। तो इसके लिए आदेश 1968 है। राजनीतिक दलों के पंजीकरण के लिए 1992 है, इसमें कि संघ, भारतीय नागरिक निकाय अतिरिक्त जानकारियां प्रस्तुत करने का प्रावधान करेगा। राजनीतिक दल के रूप में चुनाव आयोग के साथ निबंधित या पंजीकृत होना या जुड़ा हुआ होना बहुत जरूरी है। तो एक में चुनाव चिन्ह की बात की गई, दूसरे में रजिस्ट्रेशन की बात की गई और उसमें यह कहा कि एक राजनीतिक दल के रूप में चुनाव आयोग के साथ आपको निबंधित होना ही होना ही होगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये रहा आपका आज का लेक्चर। उम्मीद है चीजें समझ में आई, बड़े छोटे छोटे से लेक्चर है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो अब जैसे कि हमने बात की दो एक्ट है ना, इनमें अंतर को समझा, 1950, यहाँ से दो क्वेश्चंस देखे, मेंस का क्वेश्चन। एक बात मैं आपको बता दूं, जब भी इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं उनके पीछे एक, जैसे कि भ्रष्टाचरण को लेके इस समय बहुत ज्यादा जो विवाद है, चीजें चल रही हैं, तो ये करंट अफेयर में इतना ज्यादा चर्चा में रहा तो वहां से कुछ ऐसा नहीं है कि सडन क्वेश्चन उठाया और दे दिया कि बच्चों ने ये पक्का नहीं पढ़ा होगा इसे देते हैं। तो किसी भी चीज को इलॉजिकली यूपीएससी नहीं देता है, वो चीज साल भर चर्चा में रही होती है, आपके लिए इंपॉर्टेंट रही होती है, वहां से क्वेश्चन यूपीएससी आपको देता है, ठीक है, क्लियर है। तो इसको लिखने की आप कोशिश करेंगे।
और चुनावी बॉन्ड की बात हम नेक्स्ट टॉपिक में भी करेंगे, क्योंकि तब हम चुनाव सुधार की बात कर रहे होंगे। परिसीमन आयोग हो गया, चुनाव संबंधित आदेश हो गए, ये सारी चीज़ें आपकी हो गई। सो बच्चों बहुत बहुत धन्यवाद आपका, ठीक है, आपने वीडियो को देख लिया, बहुत बहुत शुक्रिया। 81 आपके चैप्टर्स कंप्लीट हो गए। नेक्स्ट हम बात करेंगे चैप्टर नंबर 82 की, जिसमें कि हमारे चुनाव सुधार जो है वह होंगे, ठीक है। चलो बाकी क्लास कैसी लगी, कोई प्रॉब्लम हो अब तक की सीरीज में बताइएगा। अगर आप चाहते हैं कि आपको कुछ शॉर्ट वीडियोस दिए जाएं, चार पाँच चार पाँच वीडियोस के, आपके अगर कुछ ऐसे आइडियाज़ हैं कि मैम रिवाइज़ करा दो या टेस्ट करा दो या लाइव आ जाओ, आप कमेंट कीजिएगा, हम ज़रूर उसको कंसीडर करेंगे। Thank you.